Hi friends, आज हम जिस विषय में बात करेंगे वो है तो बहुत सुनने में सिंपल, लेकिन असल में है बहुत टफ, बहुत डिफ़िकल्ट। हम लोग बात करने वाले हैं कि dog को मोटा कैसे किया जाए। काफ़ी सारे लोग आते हैं मेरे क्लिनिक में, बोलते हैं कि मेरा जर्मन शेफर्ड तो ऐसा दुबला है, कमर के पास तो एकदम पतला सा है, ऐसा एकदम बकरी नुमा डॉग को कैसे हम असल डॉग बनाए, कैसे मोटा करेंगे। आइए देखते हैं कैसे किया जाए। देखिए, काफ़ी सारे फैक्टर हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि डॉग क्यों मोटा नहीं हो रहा है। उनमें से प्रमुख हैं डॉग का डीवर्मिंग स्टेटस। अगर डॉग डीवर्मिंग नहीं किया हुआ है, कीड़े की दवा या कृमि की नाशक की दवा नहीं दी गई है, तो उसके पेट में जोंक जो है, कृमि जो है बढ़ते जाएंगे और dog mota तो नहीं हो पाएगा, उसका खाना तो वो कृमि खाएगा। तो ये जो है, पहले dog को मोटा करने का कोई भी उपाय करने से पहले डॉग को डिवर्म ज़रूर से कर लीजिए। डिवर्म करने के लिए अगर पपी है तो उसे या तो बैंडी स्टार पप दें, या वर्म ट्रैप दें, या वर्म स्टॉप दें, कोई एक दवा दे के उसे डिवर्म कर लें। अगर लिक्विड डिवर्मिंग देते हैं जैसे वर्म ट्रैप व वर्म स्टॉप या बैंडी स्टार, तो 1 ml पर kg body weight के हिसाब से दें। और अगर वो एडल्ट डॉग है, अगर वो दुबला पतला है, तो उसे आप जो है कोई टैबलेट दें, तो 1 टैबलेट पर 10 kg body weight, easy पेट है, काफ़ी सारा है। ऐसे मैं कुछ डिवर्मर का लिंक भी नीचे भी दे दूंगा। तो पहले डिवर्मिंग कर। अब जब डॉग को डिवर्मिंग हो गया, उसके बाद का स्टेज है उसका खाना। तो डॉग को हम लोग जो खाना देंगे उसमें वो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में होनी चाहिए। तो इसके लिए मैं बताता हूँ जैसे सभी को, वो है कि सुबह में डॉग को कोई एक कंपनी वाला खाना दीजिए, पैकेट का फूड, कोई भी मीडियम रेंज का, जैसे अगर पेडिग्री दे रहे हैं तो पेडिग्री प्रो दीजिए। और अगर आप रॉयल कैनिन दे रहे हैं, अफोर्ड कर सकते हैं तो रॉयल कैनिन तो खैर बहुत ही अच्छा है, दे सकते हैं। साथ अगर ड्रूल्स दे रहे हैं तो ड्रूल्स फोकस पपी वो दीजिए। लेकिन मैं तो कहूँगा केनाइन क्रिक बेटर फूड है, केनाइन क्रिक फूड दीजिए। तो ये सभी अगर फूड एक सुबह में देंगे तो अच्छा रहेगा। लेकिन दोपहर में फिर वो जो है पैकेट फूड मत दीजिए, दोपहर में फूड दीजिए, वो है दोपहर में चावल, मसूर दाल और बॉइल्ड वेजिटेबल्स और 2 अंडा, ये मिक्स करके खाना दीजिए। और शाम में दीजिए मिल्क प्रोडक्ट, जैसे छेना हुआ, पनीर हुआ, ये सब शाम में दीजिए। इस तरह का डाइट प्लान अगर फॉलो करेंगे तो वो डॉग थोड़ा सा मोटा होगा। अब मैं एक बात ऐसी बताने वाला हूँ जो आपको काफ़ी अटपटा लगेगा, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब जो अटपटा बात मैं बताने वाला हूँ वो आपको सुन के आश्चर्य लगेगा, लेकिन वो बात ये है कि जिस dog को मोटा करना है, मोटा बनाना है, उसे आप एक्सरसाइज ज़्यादा मत करवाएं। अगर एक्सरसाइज कराएंगे तो कितना भी खाना खिलाएंगे वो उसमें स्पेंड हो जाता है, ठीक है ना। तो उसको ऐसा करेंगे कि सुबह में 1 घंटा और शाम में 1 घंटा, बस इतना ही एक्सरसाइज कराएंगे या दौड़ाएंगे। बाकी दिन भर उसे बैठा के रखेंगे, उसे ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करने दें, दौड़ने वौड़ने भागने नहीं दें, तब फिर वो मोटा नहीं होगा। डाइट प्लान तो जो मैंने बताया वो तो फॉलो करना ही है, और लेकिन उसे ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करवाना, ज़्यादा उछल कूद नहीं करवाना है। ये बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है। इससे उसका स्वास्थ्य पर कोई असर नहीं पड़ेगा, वो ठीक ही रहेगा। लेकिन सुबह और शाम 1-1 घंटा अगर करवा लेंगे बस, उससे ज़्यादा एक्सरसाइज कराने की आवश्यकता नहीं है। तो ये बहुत ध्यान देने की बात है। इसके अलावे और क्या करेंगे, और इसके अलावे कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जो dog को मोटा होने में मदद करता है। ये क्या करता है, ये दवाइयाँ कुछ तो प्रोटीन है, कुछ और कुछ ऐसे विटामिन्स हैं जो ये करते हैं कि ये जो भूख को बढ़ा देता है। अब भूख अगर बढ़ेगा तो ज़्यादा खाना जाएगा, ज़्यादा खाना जाएगा तो वो पचा पाएगा, तो उसे वो जो है मतलब मोटा हो पाएगा ज़्यादा, उसके घर शरीर में ज़्यादा लगेगा। तो इस तरह का मेडिसिन, उसके भी लिंक मैं दे दूंगा नीचे में डिस्क्रिप्शन में, उसके लिए भी चिंता ना करें। ये सब मेडिसिन देना पड़ता है। वो सब मेडिसिन कौन कौन सा है वो भी मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। तो डॉग का वेट गेन करने के लिए जो दवाइयाँ हैं उसमें प्रमुख हैं पेट ओ बूस्ट। ये जो है मसल बिल्डअप को बूस्ट कर देता है। इसके बाद है पेट वाइटा और एक कंपनी है पेटको। इन सभी का लिंक मैं नीचे दे दूँगा, उसमें है। ये सभी जो क्या करती हैं, मसल बिल्डअप को बढ़ावा देती हैं, ताकि जो हम लोग प्रोटीन उनको खिलाते हैं उसका यूटिलाइजेशन ज़्यादा हो। यूटिलाइजेशन ज़्यादा होगा तो बॉडी में डिपॉजिट होगा और वो मसल बिल्डअप करेगा और वो उसका वो मोटा होगा, डॉग मोटा होगा। और इसके अलावा एक और प्रोडक्ट है, बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, वो एमवे कंपनी का।
वो कहीं भी आपको मिल जाएगा, इवन गांव देहात में भी मिल जाता है। एमवे का all plant protein powder वो अगर खिलाएंगे, वो क्या है कि वो रेडीमेड प्रोटीन है। ये रेडीमेड प्रोटीन खिलाने से क्या होगा, वो डायरेक्टली आपको अगर प्रोटीन उसको खाने में नहीं भी मिल रहा है तो डायरेक्ट उसके बॉडी में प्रोटीन जाएगा और इससे जो है वो डॉग फास्ट मोटा होगा। लेकिन इसमें एक सावधानी बरतने की ज़रूरत है। ये प्रोटीन पाउडर जब भी देंगे तो बहुत ही कम मात्रा में देंगे, मतलब समझिए हाफ टी स्पून फुल पर day. तो ये इसी मात्रा में देने की ज़रूरत है। तो ये तो हो गई बातें जो एक डॉग जब स्वस्थ रहेगा तो काम करेगा, ये सब टेक्निक। लेकिन कुछ कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो अगर डॉग को हो गया या डॉग अगर उससे पीड़ित है तो आप कुछ भी कर लीजिए, आपका डॉग जब तक वो बीमार है, वो उस बीमारी से ग्रसित है, तब तक आपका डॉग वो मोटा नहीं होगा। उसमें से प्रमुख है हाइपरथायरॉयडिज्म, मतलब थायराइड की बीमारी आपने सुना ही होगा। थायराइड की बीमारी जैसे ही डॉग को होगा, जिसमें थायराइड का लेवल ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा जैसे ही होगा, चाहे आप कुछ भी खाना दीजिए वो डॉग पतला ही रहेगा। तो उसको आपको थायरॉक्सिन से या जो भी ड्रग्स है उससे ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है। उसके लिए क्या करते हैं, एक टेस्ट होता है जिसको कहते हैं फ्री T4 और एक होता है टोटल T3 T4 T3 T4, ये आपको टेस्ट करवाना ज़रूरी है। तो वो टेस्ट आप ज़रूर से करवा लीजिए। फिर एक है बीमारी लीवर का। लीवर अगर कमज़ोर है तो आप कितना भी सप्लीमेंट दीजिए, कितना भी प्रोटीन दीजिए, आपका डॉग मोटा नहीं होने वाला है। तो लीवर का टेस्ट भी करवाइए, उसको कहते हैं सेरम एमाइलेज टेस्ट और लीवर फंक्शन टेस्ट, ये ज़रूर से करवाइए। फिर एक बीमारी है जिसमें हमेशा जो है डॉग का जो है ना पॉटी जो है लसलसा टाइप का होता है और वो जो है दुर्गंध वाला होता है, जिसको कहते हैं इन्फेक्शस बाउल सिंड्रोम, माने IBD बीमारी होती है जो बेसिकली वो लीवर का ही बीमारी है। उसमें सेरम एमाइलेज जो एमाइलेज बढ़ जाता है, तो वो आप लीवर का फंक्शन अगर टेस्ट करवाएंगे, जिसमें कहते हैं पेनक्रियाज एक होता है पेनक्रियाज, तो पेनक्रियाज का टेस्ट करवाएंगे तो आपको उसमें डिटेक्ट हो जाएगा। तो ये भी आपको देखना ज़रूरी है। एज ए डॉक्टर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ इसीलिए, क्योंकि ये बीमारियाँ रहेंगी तो कितना भी आप कुछ कर लीजिए फिर वो डॉग मोटा होने वाला नहीं है। अब थर्ड है कि मैंने फोर्थ हुआ कि किडनी डिजीज़। अगर वो किडनी डिजीज़ से पीड़ित है, किडनी डिजीज़ में सिम्टम यह है कि वो बार बार क्या करेगा ना, ऐसा डॉग आपने भी देखा होगा, वो बार बार क्या करेगा, ज़्यादा मात्रा में पानी पिएगा, दौड़ के आएगा अचानक से बहुत ज़्यादा पानी पी लेगा, तो समझ जाइए वो डॉग जो है किडनी के बीमारी से ग्रसित है, तो और उल्टी भी करेगा। तो उसका सीरम क्रिएटिनिन और BUN जिसको कहते हैं बन टेस्ट, वो सीरम क्रिएटिनिन और बन ब्लड यूरिया नाइट्रोजन टेस्ट, ये ज़रूर से करवा लें। ये अगर लेवल ठीक है तब तो ठीक है, नहीं ठीक है तब फिर कोई बात नहीं, तब फिर उसका इलाज करवाना पड़ेगा वेटरनरी डॉक्टर से। तो ये कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो अगर डॉग को रहे तो कितना भी आप कुछ कर लेंगे तो वो डॉग मोटा नहीं होने वाला है। फिर एक और है, एक फैमिलियल होता है, किसी किसी आदमी को भी आपने देखा होगा। तो कोई कोई आदमी होता है ना कि फैमिली में सभी कोई दुबले पतले हैं, अब उसमें तो आप कितना भी खिला लीजिए, वो देखिए हो सकता है जो मोटा आदमी है उससे ज़्यादा खाना खा रहा है लेकिन फिर भी दुबला है, क्योंकि उसके फैमिली में ये जीन इसे रन कर रहा है तो कि हो रहा है। तो उसके लिए क्या करेंगे, डॉग के माता पिता को देखेंगे, भाई बहनों को देखेंगे अगर अवेलेबल है तो। जनरली ब्रीडर से हम लोग लाते हैं, हम लोग देखते नहीं हैं, लेकिन अगर अवेलेबल है तो माता पिता को देखेंगे, उससे कंपेयर करेंगे। अगर समझिए वो लोग भी अगर उसी तरह का है कदकाठी का, तब तो फिर कोई बात नहीं। तो ये सभी चीज़ें आपको कंसिडर करनी पड़ेंगी।
तो यही थे dog ko mota karne ka tarika. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इससे मुझे बढ़ावा मिलेगा। धन्यवाद।